और हाँ दोस्तों इसमें स्पॉयलर्स भी हैं तो जिन्होंने ये web series अभी तक नहीं देखी है तो वो प्लीज़ आगे का वीडियो ना देखें तो अच्छा रहेगा। ओके? और अब मेन कंसेप्ट की बात करता हूँ, जो मेन कंसेप्ट है इसका, जो ऐसा दिखाया कि अविनाश की स्प्लिट पर्सनालिटी है जे, जो अविनाश से मर्डर करवाती है। तो ये मेन कंसेप्ट में ही फ्लॉ है। अब पहला फ्लॉ क्या है इसके अंदर वो मैं बताता हूँ, जो मेन कंसेप्ट का फ्लॉ है वो उसका पहला फ्लॉ। तो जे जो है वो स्प्लिट पर्सनालिटी अविनाश की, बचपन में दिखाया है कि उनके माँ बाप मर जाते हैं तो जे का जन्म होता है उसकी मदर की मृत्यु के बाद अविनाश की। और अब अविनाश एक मतलब नैनीताल के एक बोर्डिंग स्कूल में है और वहाँ का जो हेड है, प्रिंसिपल जो है मूर्ति मूर्ति सर, वो बहुत इंटेलिजेंट बंदा है, बहुत बहुत ही समझदार इंसान दिखाया है। उसको पता है अविनाश की कंडीशन के बारे में कि भाई अविनाश एक है और उसके अंदर ही एक जे करके स्प्लिट पर्सनालिटी है जो कि थोड़ी ख़तरनाक है, उसको सब पता है। बट इतना इंटेलिजेंट आदमी, इतना समझदार आदमी, वो जे को रावण की खूबियाँ बताते हुए दिखाया है। अब बताओ, जब आपको पता है, आप इंटेलिजेंट हो, ठीक है, आप समझदार हो और आपको पता है कि ये ये बच्चा थोड़ा सा ऐसा है, पागल है, पागल नहीं कह सकता, सॉरी, मतलब कि इसका थोड़ा दिमागी हालत में आ, थोड़ा सा प्रॉब्लम है कि इसको स्प्लिट पर्सनालिटी है और जो इसकी स्प्लिट पर्सनालिटी है वो डेंजरस है। तो क्या आप उसको रावण या ऐसे कोई नेगेटिव कैरेक्टर के बारे में बताओगे, या फिर उसमें अच्छाई आए इसलिए आप इसको पॉजिटिव वैल्यूज़ दोगे ना? राम के बारे में बताओगे, कृष्ण के बारे में बताओगे, रावण, दुर्योधन, कंस, इनके बारे में तो नहीं बताओगे ना? पर नहीं, मूर्ति साहब बड़े एक्साइटमेंट में उसको रावण की दसों दस वीकनेस बताते और बताते हो कि ये खूबियाँ भी थी उसकी, वीकनेस भी थी। तो वो तो ऑब्वियस है कि फिर जे जैसे स्प्लिट पर्सनालिटी में रावण का बैठना वो ऑब्वियस था। और ये बिल्कुल इलॉजिकल है कि मूर्ति जैसा इंटेलिजेंट आदमी, समझदार आदमी, वो ये बात जे को बताता है। तो ये बात मेरे तो गले नहीं उतरी। हाँ ठीक है, अगर कोई विलन जो उसका बुरा चाहता है अविनाश का और उसे पता है कि इसकी स्प्लिट पर्सनालिटी जे है जो कि हानिकारक है, तो वो जे को रावण या कंस के बारे में बताता हुआ अच्छा लगता है। लेकिन मूर्ति सर तो उसके फादर जैसे थे, वो क्यों इस तरह की नेगेटिव बात का इतनी बड़ाई करके उसको बताएंगे?
अब आप ये जैसे असुर देखिए, असुर में क्या था कि उसका बाप वो विलन को बहुत लताड़ता था, उस, उससे नफरत करता था। वो कहता था कि ये तो असुर पैदा हुआ है मेरे घर में। तो तब वो जाके वो इंटेलिजेंट बच्चा जो है उसके मन में वो असुर वाली भावना पैदा होती है और वो बड़ा होके वैसा ही क्वालिटीज़ उसमें आ जाती है। तो वो बिल्कुल लॉजिकल चीज़ बताई थी director ने वहाँ पर। तो यहाँ तो director को कुछ पता ही नहीं क्या दिखाना है, क्या करना है, कोई सेंस ही नहीं है। मतलब कि विलन का जो आप दिखा रहे हो एटलीस्ट उसको ठीक ढंग से तो दिखाओ कि कैसे क्रिएट हुआ वो विलन। वो भी बिल्कुल director ने उसमें भी गड़बड़ कर दी। ठीक है, अब फिर लास्ट में जो मैं बता रहा हूँ इसी कंसेप्ट के ऊपर जो दूसरी, दूसरा फ्लॉ है कि जो स्प्लिट पर्सनालिटी है जे, उसमें ऐसा उसको दिखाया है कि वो अविनाश को प्रोटेक्ट करना चाहती है। ठीक है, तो अब मेरी समझ में ये नहीं आया कि ये किस तरह का प्रोटेक्शन है जिसमें आप जिस बंदे को प्रोटेक्ट करना चाहते हो उसी से मर्डर करवा रहे हो। ये ये कैसा प्रोटेक्शन हुआ? क्योंकि ऑब्वियस है कि वो मर्डर करेगा तो पकड़ा जाएगा, पुलिस पकड़ लेगी और इतने सारे मर्डर्स के लिए तो उसको फांसी होगी, और अविनाश को तो जे के बारे में पता ही नहीं है। ठीक है, तो वो ऐसा बोल नहीं सकेगा कि भाई मैं पागल हूँ, मेरी स्प्लिट पर्सनालिटी ने करवाया। वो तो यही बोलेगा कि हाँ भाई मैंने करवाया, मैंने ही किया है। तो पुलिस उसको सीधे फांसी की सज़ा दे देगी और उससे तो फिर जे का भी वजूद ख़त्म हो जाएगा। और जे को पता है कि अविनाश को ये बात नहीं पता कि वो उसके अंदर मौजूद है, तो फिर कैसे वो ये सब सोच सकता है? हाँ, ऐसा दिखाते कि मर्डर जे ही करता है, लेकिन वो ऐसा कुछ करता है कि अविनाश पर शक ना जाए, तो इस सीरीज़ में बहुत मज़ा आता, बहुत मज़ा आता, सच्ची बताता हूँ दोस्तों, ऐसा कुछ कहानी लिखते तो। पर अफसोस ऐसा कुछ भी नहीं है। तो इसलिए दोस्तों मुझे ये बहुत निराशा हुई, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट बहुत कुछ कर रहा था, लेकिन फिर इसलिए मुझे निराशा हुई। बहरहाल तो ये सब फ्लॉज मुझे मिले इस सीरीज़ में। बाकी सब जाने दो, लेकिन जो मेन कंसेप्ट के फ्लॉज मैंने बताए हैं, अगर वो ठीक भी रहते ना तो शायद ये दूसरे फ्लॉज में इग्नोर भी कर देता। एनीवे दोस्तों, अगर आपको कुछ ऐसा लगा कि मैंने गलत बोला है या सही भी बोला है तो आप कमेंट सेक्शन में अपने विचार रख सकते हैं। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर कीजिए। और ऐसे ही डिस्कशंस वाले वीडियो अगर आपको देखना है और कुछ शॉर्ट फिल्म्स अच्छी देखनी है, कुछ मोनो एक्टिंग्स देखनी है, कॉमेडीज़ देखनी है, तो आप प्लीज़ मेरे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। शुक्रिया दोस्तों।